विकास के मामले में, हर चीज़ के मामले में, दो नंबर के मामले में अभी जो सत्ता संभाल रहे हैं मोदी जी ही केंद्र का सरकार होना चाहिए। बेरोजगारी महंगाई है, जब हम काम ही नहीं करेंगे, आके लाल किला का झंडा देखेंगे, बैठे रहेंगे तो वे तो बेरोजगारी रहेगा ही। हमें जो काम करना है वो काम करेंगे, उसी से बेरोजगारी हटेगी।
अच्छा। हाँ। आप लोग किसको चुनकर लाएँगे इस बार?
अब तो मोदी जी को फिर लाना है।
मोदी जी को लाना है। मोदी जी को क्यों फिर से लाना है? क्या कारण है?
कारण यही है कि काम भी अच्छा किए हैं, किसी को दिखे या ना दिखे।
हाँ, आपको नहीं लगता कि महँगाई है बेरोजगारी है?
देखिए, महंगाई तो होगा, जब मानते हैं विकास होगा तो महंगाई होगा, इसलिए वो पैसा कहाँ से लाएंगे?
अच्छा।
अपने घर से थोड़ी लाएंगे, वो भी तो खजाने से निकालेंगे, उनको भी तो जवाब देना है।
हाँ। प्रधानमंत्री कौन बनेगा नरेंद्र मोदी या राहुल गांधी?
देखो मेरी बात सुनो, देखो अब ये सब कुछ आप जानते हैं, मुझसे मत कहलवाओ कौन बनेगा जो अच्छे काम करेगा और देश के जो संविधान को लेकर चलेगा वो प्रधानमंत्री बनेगा।
कौन बनेगा देश का अगला प्रधानमंत्री क्या लग रहा है आपको?
भैया मोदी जी बनने चाहिए।
मोदी जी बनने चाहिए।
हाँ।
मोदी जी क्यों बनने चाहिए क्या कारण है?
भैया कर रहे हैं, राम मंदिर बना दिया, इतना बड़ा तो काम कर दिया है भैया, और क्या चाहिए।
हाँ हाँ।
और मंदिर बन गया तो सब कुछ ही हो गया भैया।
मंदिर बन गया तो सब कुछ हो गया।
हाँ, और क्या भैया, जब भगवान हो गए तो सब कुछ ही तो है।
मोदी राज में और क्या क्या काम हुआ कौन से ऐसी योजना हुए जो आम जनता तक पहुंचा है?
वो गरीबों के लिए बहुत सारी योजनाएं हैं, जो पेंशन जो अटके हुए थे वो सारे लोगों को मिल रहे हैं, फार्मर्स के लिए हुआ है, सबके लिए ही हुआ है ना।
सबके लिए हो रहा है।
जिनको मिल रहा है उनके लिए तो बहुत अच्छा है, जिनके लिए महंगाई है उनको पूछो ना जरा जाके। जो हिमाचल साथी बंदे हैं, जो कहीं से मिलता नहीं किसी को कुछ, वो क्या करेंगे बताओ?
समस्या है।
समस्या तो है ही है।
राहुल गांधी को मौका देंगे इस बार?
राहुल गांधी को कैसे मौका देंगे जब वो काम ही नहीं करेगा तो कैसे मौका देंगे भैया राहुल गांधी को? हैं?
प्रधानमंत्री बनेगा तब ना काम करेगा।
तो क्या काम करा है?
है?
पूरी जिंदगी हो गई उसकी काम करते करते, कुछ भी काम नहीं करा उसने।
बिहार में एक बार फिर से नीतीश कुमार मोदी जी के साथ आ गए हैं तो क्या लग रहा है 2024 का हवा किस तरफ है किसकी सरकार बन रही है?
अभी तो जो है 2024 की हवा इस तरह है जी कि मोदी जी ही आएंगे।
मोदी जी आएंगे।
जी।
मोदी जी क्यों आएंगे फिर से क्या कारण है?
वो कारण इसलिए है कि जो विकास कर रहे हैं, विकास के माध्यम से सब लोगों को दिख रहा है, समझ में आ रहा है, इसलिए 24 में जो है मोदी जी ही आना है। हाँ जी।
क्या क्या काम हुआ मोदी राज में?
अब देखो जी, जो भी हुए तो बहुत कुछ है।
जी।
अब ये मुद्दा उठाए तो राम मंदिर का ये तो खास कहने वाली बात है। विकास के मामले में, हर चीज़ के मामले में, दो नंबर के मामले में अभी जो सत्ता संभाल रहे हैं मोदी जी ही केंद्र का सरकार होना चाहिए। हाँ।
इन दस सालों में को किन किन योजनाओं को लाभ मिला आपको कुछ फायदा पहुंचा?
जी, घरेलू गैस के भी फायदा पहुँचे हैं, उसके बाद जो है धन जन के योजना भी पहुँचे हैं, और जो हमारे मतलब बहुत चीज़ों की, जैसे जो आयुष्मान कार्ड के माध्यम से पाँच लाख की जो है हम सोचते थे कि करवाएंगे, बीमारी ऐसी हो जाएगी, हम इलाज के लिए सोच रहे थे। अभी सोचने की वक्त नहीं है, हमारे को आयुष्मान कार्ड दे रखे हैं, हम उसके माध्यम से पाँच लाख तक के ट्रीटमेंट हम करवा सकते हैं।
तो आपको आयुष्मान कार्ड का लाभ मिला?
मिला है जी।
अच्छा एक तर्क है कि विपक्ष जो है तेजस्वी यादव हो गए राहुल गांधी हो गए उनका कहना है कि बेरोजगारी है देश में महँगाई की समस्या ज्यादा हो रही है। तो आपको क्या लग रहा है क्या बेरोजगारी महँगाई ज्यादा है देश में?
नहीं जी बिल्कुल नहीं है।
कैसे?
बे, बेरोजगारी महँगाई है जब हम काम ही नहीं करेंगे आके लाल किला का झंडा देखेंगे बैठे रहेंगे तो वे तो बेरोजगारी रहेगा ही।
हाँ।
हमें जो काम करना है वो काम करेंगे उसी से बेरोजगारी हटेगी।
अच्छा। हाँ। क्या लग रहा है 2024 में प्रधानमंत्री कौन बनेगा?
देखा जाए फिर मोदी ही बनेंगे।
मोदी जी बनेंगे।
हाँ।
आप लोग किसको चुनकर लाएँगे इस बार?
अब तो मोदी जी को फिर लाना है।
मोदी जी को लाना है। मोदी जी को क्यों फिर से लाना है? क्या कारण है?
कारण यही है कि काम भी अच्छा किए हैं, किसी को दिखे या ना दिखे।
हाँ। क्या क्या काम हुआ चाचा?
काम तो हुआ है, जैसे राशन मिल रहा है फ्री का, पहले नहीं मिलता था।
हाँ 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 हाँ
है ना, बहुत आदमी फ्री में खा रहा है।
अच्छा।
हर किसान का सुविधा हो गया, एटीएम पेटीएम सब चल गया है।
खड़े हो हाँ हाँ
पहले जेब में लोग रुपया लेकर चलते थे, मरा जाता था।
हाँ।
इस टाइम है कि अपने पेटीएम से कहीं भी इस्तेमाल कर लेते हैं।
कहीं भी इस्तेमाल करते हैं।
गैस फ्री का लोग मानते हैं कि हर गरीब घर की, जिसके घर में गैस नहीं था अभी भी जल रहा है।
चल रहा है।
ये तो बात सही है कि कुछ ना कुछ तो किए ज़रूर हैं।
हाँ, लेकिन विपक्ष वाले भी एकजुट हो गए हैं इस बार।
देखिए, विपक्ष वाले कभी भी मानते हैं ऐसा बोलेंगे, विपक्ष वाले को बोलना काम होता है, इसलिए वो भी चाहेंगे कि हमारा भी सरकार बने।
हाँ। हम्म, हम्म। राहुल गांधी को पर, मौका नहीं देंगे क्या? न्याय यात्रा निकाल रहे हैं बिहार से गुजर कर गए हैं अभी।
देखिए, हर साल मानते हैं कि बदलता है तो कुछ मानते हैं विकास भी बदलता है, है ना। लेकिन किसान भी जानती है कि हाँ काम जो अच्छा करता है उसको सपोर्ट करती है।
किसान तो नाराज है ना किसान तो सड़क पर है।
देखिए, किसान नाराज ये इसलिए है कि वो किसानों पे ध्यान दिए हैं, लेकिन किसानों को दिखाई नहीं दे रहा है।
अच्छा। क्या लग रहा है देश का माहौल कैसा है इस वक्त?
अब जो सब ये तो सब आपके सामने ही है।
करते
<clears throat> आप ये तो सब आपके देख ही रहे हैं, आपके सामने ही है किसान की क्या बदतर हालत हुई पड़ी है और सरकार उनकी बात मानने तैयार नहीं है।
नहीं मान रही सरकार।
कहाँ मान रही है बताओ?
क्या क्या समस्या आ रहा है मोदी सरकार में?
देखो सरकार ये समस्या कुछ नहीं है भाई, यह है पब्लिक है, उनका साथ दे मोदी सरकार और जो उन्होंने वायदे करे हैं पूरे कि किसानों के और उनके मुद्दे तो पब्लिक खुश है, कोई परेशानी कोई दिक्कत ही नहीं है।
हम्म। किसान तो सड़क पर है।
सड़क पर तो इसी वजह से तो है कि उससे आत्महत्या करने पर तैयार है, कर्ज में बोझ हुआ पड़ा है, फसलों को उसे पूरे दाम नहीं मिल रहे। आप मेरी बात समझ गए, इसी वजह से वो किसान बदतर बदहाल है और इसी वजह से सड़कों पर पड़ा हुआ है।
तो प्रधानमंत्री कौन बनेगा नरेंद्र मोदी या राहुल गांधी?
देखो मेरी बात सुनो, देखो अब ये सब कुछ आप जानते हैं, मुझसे मत कहलवाओ कौन बनेगा जो अच्छे काम करेगा और देश के जो संविधान को लेकर चलेगा वो प्रधानमंत्री बनेगा।
कौन बनेगा देश का अगला प्रधानमंत्री क्या लग रहा है आपको?
भैया मोदी जी बनने चाहिए।
मोदी जी बनने चाहिए।
हाँ।
मोदी जी क्यों बनने चाहिए क्या कारण है?
भैया कर रहे हैं, राम मंदिर बना दिया, इतना बड़ा तो काम कर दिया है भैया, और क्या चाहिए।
हाँ हाँ।
और मंदिर बन गया तो सब कुछ ही हो गया भैया।
मंदिर बन गया तो सब कुछ हो गया।
हाँ, और क्या भैया, जब भगवान हो गए तो सब कुछ ही तो है, उनके पीछे ही तो सब कुछ है।
अच्छा। हाँ। लेकिन विपक्ष वाले कह रहे हैं कि महँगाई है बेरोजगारी है इस पर बात नहीं करते सिर्फ हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद हो रहा है।
सब नहीं भैया, हम वैसे नहीं है, किसी में नहीं है, हम तो कह रहे भगवान आ गए तो सब कुछ आ गया, सब कुछ।
हैं? हाँ। सब कुछ आ गया। तो पीएम कौन मोदी या फिर राहुल गांधी?
मोदी।
मोदी। अच्छा आप दीदी यंग हैं, महिलाओं के लिए कुछ काम हुआ है मोदी राज में? महिलाओं के हित में, महिला सुरक्षा को लेकर देश आजाद पचहत्तर वर्ष हो गया, क्या महिला सुरक्षित है?
हाँ महिला सुरक्षित है।
थोड़ा तेज बोलिए दीदी।
महिला सुरक्षित है।
महिला सुरक्षित है, महिलाएं सशक्त हैं?
सशक्त है, सुरक्षित है, बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आई है, सब कुछ आया है, तो मोदी गवर्नमेंट ही वापस आनी चाहिए।
हम्म। मोदी गवर्नमेंट ही वापस आना चाहिए। अच्छा, मोदी राज में और क्या क्या काम हुआ, कौन से ऐसी योजना हुए जो आम जनता तक पहुंचा है?
वो गरीबों के लिए बहुत सारी योजना आई है, जो पेंशन जो अटके हुए थे वो सारे लोगों को मिल रहे हैं, फार्मर्स के लिए हुआ है, सबके लिए ही हुआ है ना।
सबके लिए हो रहा है। क्या नाम है?
ज्योति।
महिलाओं थोड़ा तेज बोलती हैं, सशक्त हो गई है मोदी राज में, ऐसा सुनने में आ रहा है।
वो हो ही होंगी, बहुत महंगाई इतनी हो रही है तो क्या करेगा बंदा।
हाँ,
महंगाई महंगाई को देखे या तो ब- जिनको मिल रहा है उनके लिए तो बहुत अच्छा है, जिनके लिए महंगाई है उनको पूछो ना जरा जाके, जो हिमाचल साथी बंदे हैं जो कहीं से मिलता नहीं किसी को कुछ, वो क्या करेंगे बताओ।
समस्या है,
समस्या तो है ही है।
महंगाई के अलावा और क्या दिक्कत है?
बस यही दिक्कत है कि महंगाई है, बच्चों का काम काज नहीं है, कुछ नहीं है, बच्चे चोरी चकारियों में लग गए हैं। अब क्या कोई कमाई है ये, इसको कमाई कहते हैं बच्चों की।
क्या लग रहा है मोदी सरकार में कामकाज हो रहा है? मोदी जी के आने से है?
हाँ भैया मोदी सरकार है, मोदी सरकार है हमारी तो।
मोदी सरकार है।
हाँ बहुत अच्छा काम करा।
इस बार किसको वोट करोगे? इस बार भी इलेक्शन है, है?
मोदी को मोदी को ही मोदी को।
मोदी को क्यों करेंगे, क्या कारण है?
अच्छा काम किया उसने।
क्या क्या काम हुआ मोदी राज में,
गांव में बहुत बहुत काम किया उसने।
क्या किया?
घर बनवाया हमारा।
अच्छा, हाँ, तो क्या बेरोजगारी महंगाई नहीं है?
हाँ गांव में।
बेरोजगारी बोलते हैं कि देखो सिलेंडर, हाँ,
रोजगारी महंगाई तो है ही, पर गांव में तो काम कर रहा है योगी, बहुत काम कर रहा है हमारा।
काम किया है, कुछ तो बताओ क्या क्या काम हुआ।
हाँ काम किया है, घर बनवाया हमारा।
ठीक है, हाँ,
हाँ और खेत में वो दे, पैसे दे रहा, पैसे दे रहा।
पैसे दे रहा है। तो राहुल गांधी को मौका देंगे इस बार?
राहुल गांधी को कैसे मौका देंगे जब वो काम ही नहीं करेगा तो कैसे मौका देंगे भैया राहुल गांधी को? हैं?
प्रधानमंत्री बनेगा तब ना काम करेगा।
तो क्या काम करा है?
है?
पूरी जिंदगी हो गई उसकी काम करते करते, कुछ भी काम नहीं करा उसने। बुढ़ा हो गया वो करते करते, बुढ़ा हो गया, पचास साठ साल का हो रहा है वो।
कहाँ बूढ़ा युवा नेता है। हाँ,
हाँ तो क्या काम किया उसने?
अच्छा, हाँ, तो राहुल पर भरोसा नहीं आपको, मोदी पर क्यों भरोसा है?
हैं? नहीं काम किया। नहीं है भरोसा, नहीं है भैया। मोदी पे काम करा तो मोदी का भरोसा है।